नमस्कार, दोस्तों स्वागत एक बार आपका फ्हरसे मेरे चैनल पर तो मैं्विपिंड परमार और आपको आज एक वाहरेंग outdoor नमबर जो की 9548310160 और मेरी मेल आड़ीप पर मार 197-38-gmail.com पर आप मुझे contact कर सकते हो तो चलिए वीडियो को सुरुआत करते हैं तो हम पहले स्टार्ट करते हैं वायर से कि हमारा वायर में हमें कौन से incoming stage पर control करने पड़ते हैं और कैसे करते हैं तो सबसे पहले थो हमना जहां से हम अपना वायर जो ले रहें तो कौन से supplier से आ रहा है क्या वायर का type का टाइब का है क्या हूए इस का size क्या उसका कलर है black is blue है और उसकी solution type कैसी में उसकी packaging कैसी है वह हमें विजवली चेक करना होता है entanglement of wire का मतलब होता है कि wire एक दूसरे के साथ में उल्जी हुई तो नहीं है तो वह भी हमें विजुली चेक करना होता है damages में हम देख सकते हैं कि हमारी insulation damage तो नहीं है तो यह चीज़ें भी हम चेक कर सकते हैं फिर हम देख सकते हैं विजुली कि हमारे जो copper की conductor है उसमें कोई corrosion वगेरा या solution कुछ free तो नहीं है तो वह चीज़ें भी हम देख सकते हैं अगर मैं dimension की बात करूं तो वह जो wire का size है तो उसके number of copper strand कितने है वह हम चेक करना है कि मौरे मीटर झाल करना होता है तो चैक करना होता है फिर wire का resistance क्या है माइक्रोमेटर से वह चेक करना होता है एंसिलेचन का थिनेशन की देकनेश्म नेज्ट टैस्ट है उसके लिए का नेगने होती है उसके बाद में हम इंसलेशन रिच So, पिए हम कर सकते हैं बहुते हों जल्दी आग पकाड़ता है कि उसके फिलिमयृपिलिटी इसटेंस का चैक कर सकते हैं geek resistance भी चैक करते हैं फिर उसके बाद Linux कि क्या है वह हुनिय होई का ये को संहीं ंप पता अवा सकते हैं नेक्सिफ हम बात करते हैं कि जो उमारी क्या है देश की चेक करना होता हैна फिर फोल्ण वगरा उसके जो है वोगार ना होता है वह बाँकर भेससे तो तो अम हमकी मेंफेक्ष्रींग डेट से से इसके छफ लाइफ को मेंटर करना होता है पैकेजिंग कंडिशन कैसी है उसकी टेप की जो बॉक्स है पूरा वो भी हमें चेक करना होता है पील ऑफिस टेंद भी चेक करते हैं डेस्टन भी चेक करते हैं और फोर्स कितना रिक्वाइड है उसको पूल करने के लिए नॉर्मल और अप्टर हीटिंग भी टेस्टिंग से हम पता लगाते हैं आ अगले जो वारा फांट है यह गलिफ ट्कश अगाळ टेवल टैए यह ट कव एक अगलब या टाइवनर जो भी आप जिस नाम से उसको बोलते हो विवे हमें क्या के चीजें चेक करने होती है का प्रोफाइल कैसा है उसका फ्रोफाईल भी चेक करना है कलर कैसा है उसका ब्लैक है डिफरेंट डिफरेंट अधाइफ के कि खेंज NICK करने पड़ती है उसमें कितनी है locks, slots, embossing कैसी हो रखी है, short, shorting तो नहीं है, उसमें कोई molding से बनती है, तो उसमें कोई short short तो नहीं है, कोई, flashes वगरा भी चेक करने होते हैं, उसकी finishing कैसी है, packaging condition कैसी है box की, लेक्ट जो हमारी clip है, उसकी length कितनी है, width कितनी है, और उसकी height कितनी है, अगर कोई critical dimensions है, उसकी तो भी में check करने होती है, दूसरा हमारी clip में, जो mounting, mounting का area होता है, वो mounting का area भी हमें check करना होता है, कि वो अच्छे से hold में, जो vehicle का hold हो, उसमें, अच्छे से, वो mount होगा या नहीं, तो हमें check करना होता है, क्लैम की बात करहूं, तो anchor का ancestral force, जब हम उसको ढलते हैं, तो कितना force required होता है, उसको इसको remove करते हैं, तो तो कितना force required होता है, Singapore का潮 और उसकी material की properties क्या है, करना पड़ता है इसके बाद में चलते हैं हमाना अगला इमारज चाइल पार्ट है वो फ्यूज में में कहा चीद से करनी पड़ती है तो फ्यूज की रेटिंग क्या है तो एक हो इन इंट्र फेश से आता है या डेंसो देता है और भी बहुत सारे सप्लाइर्स है जो आपके फ्यूस बगरा जहां से आते हैं कलर क्या है उसका प्रोफाइल प्रिंटिंग अगर कुछ एंबॉसिंग प्रिंटिंग उस पर टेन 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 एम पी ऐसे करके उसके एमपियर रिटिंग लिखे होती है तो वह भी मैं चेक करना होता है बेसिकलिए आयगा जो इसकेटीथ होते हैं वह भी हमें चेक करना होता है और यहां पर एक जो गर्यव दिन अहले कि आप है कि ब्रेक टो नहीं है ऑग प्रिंटिंग जो सबक्रेघे हैं cir Çok में अच्छा से फूरति और कrzyा सकी और जो blade है blade की height क्या है blade की width और blade की thickness जो blade है इसकी thickness क्योंकि यह mount होता है आपका fuse terminal में, fuse box में तो उसके लिए इसका सारा dimension मीजर करना पड़ता है ताकि वो easily उसका insertion हो सका है Next software की तरफ software होता है नद छांप अंड में लगाते हैं तो इसको हम देखते हैं कि फोर्ड बगारे कैसे है उसका हीट कान से उसको चैक करते हैं अधेशन कैसा है कैसी है फिर पैकेजिंग कंडिशन उसकी कैसी है सेलफ लाइब हम उसकी मैनिफेक्शन डेट से उसको मोनिटर करते हैं अगर आप ने देखा वाइरिंग आने सके ड्राइंग में तो लैंथ और विड्थ फॉर्म की दी हुई होती है तो उसके साफ से अगर वो कट सेक्शन में अगर आप पर फॉर्म आ रहा है तो इसकी के भी बूलते हम बात करते हैं जाब सारी जह से भी को स्टेइज्च पावन करने परती है लाइक वो टिलेटिटेड है तो उसके देखनी पड़ती है देखनी पड़ती है शोबी गृत्यन हो तो लाइट तोốiय хочет की डशी देखनी औरती है सबर्द Но इसका के ततए तो नहींmor है फिर टर्मिनल की वाइंदिंग डारेक्शन भी देखने होती हो कैसे बाउंड हो रखा है वह आपके जो टर्मिनल रील जो मैं पैकेजिंग की जो रील होती है लैंद क्या टर्मिनल की विर्द किया है था-ई-ड कितने नमबर आफ उसमें सटैпड्स हैं कितने number of slots उसमें है वो सारी चीज़ें देखना है फिमेल है या फिमेल है मेल फिमेल दोनों को इंसर्ट करके भी हम देख सकते हैं अगर मेरा रिंग टर्मिनल है तो उसके ID क्या है OD क्या है शीट की थिखनेस क्या है अगर कोई critical अगर हमारा है तो critical dimensions स्मांटिंग dimensions अगर है उसकी तो भी चेक करनी होती है फंक्शनल ये प्लेटिंग थिकनेस उसके अगर कोई प्लेटिंग की जो थिकनेस उसके थिखनेस क्या है वो चीजें हमें देखना पड़ता है तिर हम क्रिंप करके भी चेक कर सकते हैं कि उसका जो फोर्स है पुरा पुल उसको चेक कर सकते हैं फिर हम उसका उसका सोड़ डिस्प्बेर टैस्टिंग भी कर सकते हैं लिए सब्सक्राइब क्लाउन के लिए अमिंड के लिए दिने क्या उसके विल्ट BACK जो करने चाहिए जो दालते हें स्सक्रानrąमे Whenever प्रिए पोल स्कोंगे चेक करना पड़ते हैं मुज चेक करता है रवट का य colony branch वनकोर्ट चे रवट का य 빨व गजल रहता है वो भी में चेक करना होता है अगर कुछ को श्कुर्च ँसमें और पार्ट लगा हुआ है stitch चेक करना पड़ता है इडिका जो हमारे अभिन संंसक्त की मुझा कर सकते हैं लिए से छेक्स में अपना टर्मिल्ड के नदर ढलके भी जैक कर सकते हैं कितना उसका और इंजेशन फोर्स और रिजेशन फोर्स है कितना पुल करने पर है वो कितना भी इंटर कर पाई रहा है उसके हीटेजिंग प्रॉपर्टी इंसलेशन की प्रपर्टी और उसके मैटिविफ को में चेक करना परता है नेक्स्ट हमारे जो चाहिए पार्ट उससे इंग्रोमेट्स होते हैं रवट के पार्ट सुथे कैप हो गया जैसे टर्मिनल होता है वह गया है यह मारा जब वैल्टिंग हो जाती है उसके उपर इंप यह पार्ट में आज़ता है इसमें हमें चीज़ना है जो थे क्लर कैसा है उसका प्रॉफायल हुप्स अगर्डा रहे तो चेक करनी होती है की फ्लस नहीं है कोई वाइड ब्लूमिंका उदलबंग को वाइड इस तर्ट टाइप का तो नहीं और रुखा पिन गोल्स तो नहीं है बोल्डिंग का कोई डिपैक्ट तो नहीं है उसमें पैकेज इश्चीं सेलफ लाइफ उसकी वह मॉनिटर करने मिट्री सब самой कमना होता है अगर हमारे करो है तो इसमें में लेंड क्या है इसकी हड क्या है पर पेती दिदेड होता है तो एक सब्सक्राइब सउपर डियुक्ट होता है अगर कोईowe's का अगर करना पड़ता है चैंबर में उसको एक्सपेंड करते हैं कि कितना इसको कर सकते हैं कि करने होती है चलते हैं कि जो हमारे हार्ड या फिर हीट श्रिंग की त्यूव दिया चैस्टिछ इसको हम बोलते हैं heat shrink tube या फिन्वार हीट resistance की पीपी है पीवीसी की जो tubes होती है उनके हमें क्या क्या चीजिए चेक करने पड़ती है color क्या है उसका finishing कैसी है printing flashes कोछ अगर उस पर प्रिंट हो रखा है वो कैसा है लेजर marking अग्यारा self life कैसी है उसकी packaging condition कैसी है length कैसी इसे ट्यूक की ID क्या है OD क्या है और हम उसका insulation resistance और जो withstand voltage है वह हमें वह मिश्र करना होता है insulation resistance tester से heat की resistance कैसी है जाँ अगर मेरी है chest है तो उस पर में heat डालूगा तो वह shrink होती है तो वह हमें resistance एक बाच चेक करना होता है material code क्या है वह भी हमें चेक करना होता है उसका color क्या है वह भी बहुत सारी चीज़े चेक करने पड़ती है नेक्स चलते है जो वाटर की जो सील्स होती है waterproof coupler के लिए जो टर्मिनल पर लगती है क्रिम बोने से पहले फिर वह एक वाटर तो तो वह स्यशी में हमें क्यक्स चेक करनी पड़ती है हमें कित्ने की सील है वो बने जो है चेक करने होते हैं बोर प्लाज और सॉलिड है या फिर हमें ये सारे चीज़ें से सील्ड भी चेक करना होता है फ्लैशिस के आयम वोल्डिंग की ट्रिपेक्ट्स तो नहीं है इसके बाद में उसका जो आईडी है और यह जाता है तो जाता होगी तो यह आगे जाने के चांसे बहुत ज्यादा होते हैं ट्रमिनल की साइट नेक्स बात करते हैं जो हमारे प्लस्टिक के पार्ट्स होता है अगर चीज़ें चैक करते हैं तो आगर मैं इसकी बात करूं प्रोट्रिक्टर्स की तो उसका क्लर क्या है और को प्रोफाइल क्या है पीटिकल डैमेची नहीं है। आगर कोई मांटिंग की डाइमिशन होते हैं जो वहिकल में मांट होता है। तो वह सबसेते critical है, वह हमें IDOD, वह में देखनी पड़ी है, ओलवल शेप है या आपका circular shape है तो वह सारे चीजे हमें देखनी पड़ी है, width क्या है, उसकी height क्या है, क्यूकि यह आपकी vehicle में mount होता है, तो बहुत critical dimensions होती है, फिर हम इसमें देखते है कि जो वायर route करना है, वह easily और यह स्वाज़त आइस लिए नहीं और फंक्शनल टर्मिने इसनस्टवोस की टासथिया और टेश्टिंगः कि उन्कर से नेक्स्टव बात करते हैं जो मारा इस प्रिले और पर यूज बॉक्स में बिसे हैं घृता है तहीं हो लुक्षयर नृत कोंगी है उसमें कलर किया है कोई लेजर की कहाँ पर लगा हुआ है और शॉट कट में लिखा होता है कि ये इस प्रपस के लिए है तो वह सारी प्रिंटिंगंने दिए शॉट मॉल्डिंक दूने कोई डिफॉपमेशन तो नहीं आ रख खी कोई प्राप डिस्फन दू दूंहां कि कोई प्रॉब्लम दूंहीं है पैकेजिंग को कोई प्रॉब्लक चेक करना पड़ता है फिर जब इसको टाइट करते है वहां पर हमें उसका टाइटनिंग टॉक भी देखना पड़ता है कि कि तो यह सारी चीज है वह हमें आफ यूज रिले वॉक्स में चेक करने पड़ती है नेक्स आदें कोड ट्यूब जो आपके होती है पाइप जिसको भूलते हो वह ही यह जो इसमें और कोई प्रेंट नपर है तो भी देखना पड़ता है प्लाइस तो नहीं है शौट मोल टुनिया डेफॉरमीशन तो नहीं आ कि कोई कत मांक या पैकेजिंग केंडिशन से कोई शूर्स तो नहीं है इनर डाया उसका कैसा आउट डाया और जो मीन डाया है वो वह एक्रेट है या नहीं फ्लेम रेजिस्टेंस अगर हमारी वह आपार और नौन अफर्द हो टाइप की होती है तो वह में फ्लेम रेजिस्टेस्ट भी करना पड़ता है फंक्शनल टैस्ट है स्टेंत्ट युओ टेस्टिंग करने पड़ती है कि युद्ण ब्रकॡट हो पाएगा हुद में और अब्स e जैसे कि कलर क्या है प्रोफाइल क्या है उसका अगर उसके को प्लेटिंग रखी है या फिर कोई कॉरोजन रिलेड़ेट कुछ है तो ऑक्सिडिशन वगए उसका मैं चेक करना पड़ता है कुछ है इना ड्या कैसा है अगर कोई नट हैं कितने उसके ऐसी मैं करते हैं तो वं सारी हैं चेक पड़ती है अब आते हैं इसके चेक करना हूँ होगी तो उसकी कंटिनुटी में होती है किintérieur करनी पड़ती है की वह आजयसे उसमें कलर भी देखना होता है मारे बहुत टैप वह एक्वाight होती है इसका प्रोफाइल कैसा है जैसे कि रिलीस पर देखा तो बहुत सारा प्रेंट ऊपर रखा है तो प्रिंटिंग चेक करना पड़ता है या फिर प्लेटेट हो रखा थो प्लेटेट की धिकनेस वगएरा वह वह भी देखनें ऊपर जो उसके पार्ट होता है वह सौट मो लेंथ उसकी कैसी है फिट कैसी है है उसकी एक्युरेट यह यह नहीं देख दब करेंगा टर्मिनल इसकी कैसी है उसको यह खेक हम फ्रहता है नेक्स्ट है हमारे झार फिलिंग जौ घ्राइब टालते हैं बहुत इंहारे कपलर होते हैं जिन में ग्रीज भी डालना पड़ता है तो फिलिंग एजेंट उसमें प्रॉटिकेशन टेग दाक्पेजिन गरेब्लिंग कंडिशन से ल्फ लग और एकोई देखने क्रिटिकल डाइमेशन है तो सारा कुछ अक्रिट होना चाहिए और लास्ट हमारा पैकेजिंग कंडिशन हमारी जो है मेट्रियल की वैंट कट वगएरा डैमेशन कोई कलर से कोई इशू तो यह हमारे के तोटल ट्रीट चाहिल पार्ट्स हैन जो मारे वायर गार्नास में लगते हैं वायर सोगे टेप और आप कूरा बताया है कि हमा कर सकते हैं और नीचे कमेंट सेक्षिन में भी आपको कुल कोई रही है तो आप उसे डारेक्ट पूर सकते हूं तो थेंक यू थेंक यू एवर्योंन पर वाच थेंक